आज का टॉपिक है कैंसर, अर्थात कर्कट रोग। कैंसर एक अत्यधिक पीड़ादायी और गंभीर रोग है, जिससे प्रतिवर्ष लाखों व्यक्ति मर जाते हैं। कैंसर के कारण कोशिका विभाजन अनियंत्रित हो जाता है और कोशिकाएँ अविभेदित कोशिकाओं का एक ट्यूमर बना लेती हैं। ट्यूमर की कोशिकाएँ तेज़ी से वृद्धि करके सामान्य कोशिकाओं को नष्ट करती जाती हैं। यदि कैंसर को अति संक्षिप्त रूप में समझना हो तो ऐसा भी कह सकते हैं कि शरीर में कोशिकाओं के अनियंत्रित कोशिका विभाजन की दशा को ही कैंसर कहा जाता है। कैंसर कोशिकाओं के विभाजन से दो प्रकार के ट्यूमर बनते हैं, जिन्हें सुदम ट्यूमर तथा दुर्दम ट्यूमर के नाम से जाना जाता है। सुदम ट्यूमर अर्थात बिनाइन ट्यूमर्स। इस प्रकार के ट्यूमर संयोजी ऊतक में बंद रहते हैं तथा एक ही स्थान पर बने रहते हैं या एक ही स्थान पर उत्पन्न होते हैं। दुर्दम ट्यूमर अर्थात मैलिग्नेंट ट्यूमर्स। इस प्रकार के ट्यूमर की कोशिकाएँ रुधिर और लसिका के साथ परिसंचरित होकर शरीर के अन्य भागों में भी पहुँच जाती हैं और वहाँ पर भी ट्यूमर उत्पन्न करती हैं। ऐसे ट्यूमर को दुर्दम ट्यूमर कहा जाता है। कभी-कभी परीक्षाओं में मेटास्टेसिस के बारे में पूछ दिया जाता है तो आप लोग याद रखें, जब ट्यूमर कोशिकाएँ रुधिर या लसिका के द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में फैल जाएँ तो इस दशा को मेटास्टेसिस कहा जाता है। प्रभावित ऊतकों के आधार पर कैंसर निम्न प्रकार के हो सकते हैं, जैसे सबसे पहला सार्कोमा। सार्कोमा को समझेंगे। इस प्रकार के मैलिग्नेंट ट्यूमर की वृद्धि भ्रूणीय मीजोडर्म से होती है, जैसे कि अस्थि, पेशी, लिम्फ ग्रंथि तथा संयोजी ऊतक का कैंसर। अब है कैंसर का दूसरा रूप कार्सिनोमा। एपिथेलियम ऊतक या त्वचा की मैलिग्नेंट वृद्धि को कार्सिनोमा कहते हैं। जो दुर्दम ट्यूमर होता है उसकी वृद्धि को कार्सिनोमा कहते हैं, जैसे त्वचा, फेफड़े, स्तन, आमाशय तथा अग्न्याशय का कैंसर। और तीसरा रूप है ल्यूकीमिया। यह रुधिर का कैंसर होता है। इसमें अस्थि मज्जा में कोशिकाओं के अनियंत्रित प्रचुरोद्भवन के कारण रुधिर में ल्यूकोसाइट, जिसे हम डब्ल्यूबीसी कहते हैं, डब्ल्यूबीसी की संख्या बहुत तेजी से बढ़ जाती है और रुधिर गाढ़ा होने लगता है। ल्यूकीमिया को ब्लड कैंसर के नाम से भी जाना जाता है।
अब समझेंगे कैंसर के कारण, कॉजेज ऑफ कैंसर। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि धूम्रपान करने से कैंसर होता है, लेकिन इसके अलावा भी कई प्रकार से कैंसर हो सकता है। सिगरेट, बीड़ी आदि पीने से फेफड़ों का कैंसर हो जाता है और कभी-कभी इससे मुख, गले, लैरिंग्स आदि में भी कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है। ग्रामीण क्षेत्रों में ज़्यादातर लोग तंबाकू चबाते हैं। तंबाकू और सुपारी अधिक खाने से मुख का कैंसर हो जाता है। कई बार ऐसा भी देखा गया है कि शरीर के भीतर किसी अंग में या किसी भाग में लगातार उत्तेजित होने के कारण उस भाग में कैंसर उत्पन्न हो जाता है। इसी तरह का एक उदाहरण हमें कश्मीरी लोगों में देखने को मिलता है। वहाँ अधिक सर्दी पड़ने पर लोग कपड़ों के अंदर एक छोटी सी कांगड़ी यानी अंगीठी जैसी होती है उसको रख लेते हैं अपने आप को गर्मी देने के लिए, जिसके कारण त्वचा उत्तेजित होती है और उस भाग की त्वचा में कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है। अनेक प्रकार के रसायन शरीर में कैंसर उत्पन्न करते हैं। किसान और श्रमिक ये दोनों ही लंबे समय तक खुली धूप में और वायु में कार्य करते रहते हैं, जिसके कारण इनमें त्वचा के कैंसर की संभावना बढ़ जाती है। कैंसर का एक कारण विषाणु भी हो सकता है। कैंसर फैलाने वाले विषाणु को ऑन्कोवायरस कहा जाता है। अब हम पढ़ाएंगे कैंसर के लक्षण। हम पता कैसे करेंगे कि किसी व्यक्ति को कैंसर हो गया है? तो यदि शरीर के किसी भाग में गांठ बन जाए, जैसे कुछ लोगों में होंठ में, जीभ में, स्तनों में गांठ जब बन जाती है तो ये कैंसर का भी लक्षण हो सकता है। जख्म या फोड़ा, फोड़ा फुंसियाँ हो जाते हैं, यदि ये जल्दी ठीक ना हो और घाव बना रहे लंबे समय तक तो ये भी कैंसर का ही एक रूप होता है। निगलने में परेशानी या लगातार कफ बना रहे, बोलने में दिक्कत हो तो ये कैंसर का एक लक्षण है। शरीर के किसी अंग या किसी भाग में या त्वचा में अचानक से एक आउटग्रोथ बनने लगे, तेज़ी से वृद्धि होने लगे उस जगह पर, तो ये कैंसर का एक रूप हो सकता है। कब्ज का बना रहना, भूख न लगना कैंसर को उत्पन्न करने के लक्षण है ये। और वजन में लगातार कमी, ये कैंसर रोगी का एक प्रमुख लक्षण है। अब समझते हैं कैंसर का उपचार। वैसे तो अभी तक कैंसर को कोई निश्चित इलाज नहीं मिल पाया है, लेकिन आजकल शल्य चिकित्सा, जिसे हम सर्जरी कहते हैं, सर्जरी विकिरण चिकित्सा के द्वारा इसमें एक्स किरणों का उपयोग करके कैंसर को ठीक किया जाता है। इम्यूनोथेरेपी, कीमोथेरेपी आदि के द्वारा भी कैंसर का इलाज किया जाता है। कुछ औषधियाँ भी कैंसर में लाभ पहुंचाती हैं।